हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले आप लोग ग्रिफिन का कैरेक्टर स्केच। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले भोली का और ऑसबल का आप लोग कैरेक्टर स्केच बता चुके हैं। तीन को में दोस्तों एक और कैरेक्टर स्केच आप लोग एग्जाम में आ जाएगा, क्योंकि मॉडल पेपर में भी ये तीनों सवाल था, तो काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि तीनों में से एक कैरेक्टर स्केच आपके एग्जाम में आएगा। और दोस्तों कैरेक्टर स्केच के अलावा इस चैप्टर से अगर कोई सवाल पूछ जाएंगे तो इसका कैरेक्टर स्केच जान के रख लीजिए, ताकि कोई सवाल अगर पूछे तो आप उसका जवाब दे सको। देखिए, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन पूछे उसमें कैरेक्टर स्केच का काफ़ी रोल होता है, आपको पता चल जाता है वो कैसा आदमी था कैसा नहीं। तो कोई भी सवाल पूछेगा तो आप उससे संबंधित जवाब दे सकते हो कुछ ना कुछ, ठीक है। चलिए देख लेते हैं ग्रिफिन का आखिर कैरेक्टर स्केच कैसा था, वो कैसे आदमी था, क्या बहुत बढ़िया था या बहुत खराब था या फिर कैसा था। तो देखो दोस्तों क्या लिखा है यहाँ पर, Griffin was a brilliant scientist या who discovered how to become invisible. यानी कि दोस्तों एक बहुत ब्रिलियंट साइंटिस्ट था और वो ने क्या डिस्कवर किया था कि अनविजिबल कैसे हुआ जाए, यानी कि अदृश्य कैसे हुआ जाए, इनविजिबल कैसे हुआ जाए, उन्होंने एक इस प्रकार का खोज कर लिया था। Unlike a true scientist he misused his discovery for criminal purposes. दोस्तों एक ट्रू साइंटिस्ट कैसा होता है कि लोगों के लिए काम करता है, अच्छा काम, तो वो ट्रू साइंटिस्ट जैसा नहीं था। अनलाइक ए ट्रू साइंटिस्ट, वो ट्रू साइंटिस्ट जैसा नहीं था, बल्कि वो अपने जो काम था, वो जो इन्वेंटेड किया था इनविजिबल होने का, उसका मिसयूज करता था for criminal purposes, for criminal purpose के लिए, चोरी करने के लिए, किसी को मारने के लिए, आग लगाने के लिए वो इस जो डिस्कवरी था इसका यूज़ करता था। वरना दोस्तों काफ़ी एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, बट उसके काम बहुत ही खराब था। His landlord dislike him and try to remove him from his home. और उसका जो लैंडलॉर्ड था, जो मकान मालकिन था, मालिक था उसका, उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था और उसे घर से निकालना चाह रहा था, ठीक है। देखिए यही लिखा है कि his landlord dislike him and try to remove him from his house, और अपने घर से निकालना चाहता था। As Griffin was a quick tempered person, और दोस्तों जल्दी क्या गुस्सा हो जाता, जल्दी चिड़चिड़ा हो जाता था, जल्दी अपना मतलब एक्टिव रिएक्ट रिएक्ट किसी भी चीज़ पर कर लेता था। He set fire to the house, और वो घर पर क्या कर दिया, जो मकान मालिक का घर है उस पर आग लगा दिया। He had to remove his clothes to become invisible. दोस्तों उसे इनविजिबल होने के लिए अपना क्लोथ्स हटाना पड़ता था शरीर से। Griffin was a lawless person, और उसमें कोई भी नियम कानून नहीं था, कोई भी संतुलन नहीं था उसका, बिल्कुल मतलब जो मन आता था करता था, चोरी करता था, इधर उधर, मतलब कुछ भी करता था, कोई लॉ नहीं था उसका, कोई भी नियम नहीं था। He indulged in he indulged in criminal activities in order to support himself, और अपने आप को दोस्तों बहुत सारे क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में भी वो लिप्त कर लिया था। इस प्रकार से खुद को सपोर्ट करने के लिए खुद कभी चोरी कर लेता था, कभी कहीं आग लगा देता था, इस प्रकार वो करता था, मतलब काफ़ी लोगों को परेशान करता था। तो ही indulge in criminal activities, मतलब क्रिमिनल एक्टिविटी में भी वो लिप्त हो गया था। और आगे देखिए, ही स्टोल क्लोथ्स फ्रॉम एक London store and robbed a shopkeeper of all of all his money. और क्या किया वो, जो लंदन स्टोर था दोस्तों, कोई नाम का स्टोर होगा, तो उसमें से चोरी कर लिया था क्या, कपड़ा, और साथ में दोस्तों एक शॉपकीपर से, एक दुकानदार से भी उसका सारे पैसे चुरा लिए थे। कौन, ये जो ग्रिफिन साइंटिस्ट है ये। इनविजिबल बनकर, his appearance was uncommon and his behaviour was eccentric, ठीक है।
His irritable temper and strange habits often landed him in trouble. दोस्तों उसका जो इरिटेबल टेम्पर था, मतलब चिड़चिड़े चिड़चिड़ा उसका जो स्वभाव था, और स्ट्रेंज हैबिट, और कुछ भी जो हैबिट कर लेता अचानक से, मतलब कह सकते थे कि किसी को पता नहीं था, कुछ भी जब मना करता था पागल जैसा, इसके कारण कई बार उसको मतलब मुसीबत का भी सामना करना पड़ता था। But his invisibility save his from his from any trouble. But वो जो इनविजिबल हो जाता था जिसके कारण वो हमेशा बच निकलता था, और जो भी वो काम करता था उससे मतलब बच निकलता था उससे इनविजिबल होकर। When the constable try to arrest him he become invisible. जब कांस्टेबल उसको अरेस्ट करना चाहा तब वो क्या हो गया दोस्तों, तब वो इनविजिबल हो गया। ठीक है, तो मतलब कह सकते हैं कि इस एक साइंटिस्ट तो था, काफ़ी तेज़ तर्रार, काफ़ी बुद्धिमान साइंटिस्ट था, बट वो, बट वो काम बुद्धिमान में नहीं लगाता था। ठीक है, लोगों की बुराई करने में, मतलब कहीं आग लगा दिया, कहीं किसी को परेशान कर दिया, किसी का चोरी छिनताई कर लिया, इस प्रकार का काम वो इनविजिबल होकर करता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, क्या है देखिए, ये भी इंपॉर्टेंट है आप लोग का। Why was Sulekha nick name Bholi, मतलब सुलेखा का निक नेम भोली क्यों रखा गया। भोली नाम का जो आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे, ठीक है, मैंने आपको इसका बताया था। और एक सवाल भोली का स्केच, करेक्टर स्केच बताया था। देखिए क्या है, Bholi was a very simple, Bholi जो है बहुत सिंपल लड़की थी। Bholi was a very simple girl. Bholi had an injury in her head when she was when she was ten months old. जब वो सिर्फ दस महीने की थी तो उसके सिर में दोस्तों एक चोट लगी थी, समझ रहे हो। इट डैमेज्ड हर हेड, और जो उसके सर को डैमेज किया था, जिस कारण वो दूसरे बच्चों के जैसा मतलब कम दिमाग वाला था और बोलने में हकलाता था। उसके बाद आगे देखिए क्या है, she was a slow learner. Slow learner मतलब सीखने में होता ना, कहीं कहीं बच्चा आप लोग ऐसे देखते हैं जो धीरे सीखता है, आप चीज़ों को समझाएंगे बट उतने दिमाग में उसके घुसता नहीं उस प्रकार से, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ देखिए, she was a slow learner, she is not smart like others, और दूसरों की तरह स्मार्ट नहीं थी, दूसरे की तरह फॉरवर्ड नहीं थी कि हाँ पूरा फटफट बोलेंगे, स्मार्ट नहीं थी। That's why her nick name became Bholi. Bholi मतलब आप नाम से भोली मतलब भोला भाला, तो बिल्कुल वो भोला भाले भोली भोली थी, ठीक है। बिल्कुल सिंपल लड़की थी, जनक से बात करती थी, इंट्रोवर्ट थी, चुप चुप रहती थी, और उसके सर में एक चोट, उसके सर में चोट भी लगा था, जिस कारण उसको उसका दिमाग जो है दोस्तों कह सकता है कि उतना ग्रो नहीं हो पा रहा था, ठीक है। और इस वजह से भोली का नाम सिम, सॉरी सुलेखा का नाम सिंपल भोली पड़ गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए और एक सवाल है दोस्तों, इसमें अच्छे से देख लीजिए क्या बोला है, mention three things that human do and animals don't. तीन चीज आपको मेंशन करना है जो आदमी करते हैं बट जानवर नहीं करते हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या है वो three things. Three things are following, देखिए क्या क्या है। पहला, humans always complain about their situation but animals don't do that. दोस्तों आदमी क्या करता है, हमेशा अपना जो सिचुएशन है, करंट सिचुएशन है, उसको लेकर कंप्लेन करता रहता है, बट एनिमल्स ऐसा नहीं करता है। एनिमल्स कभी भी अपने सिचुएशन का कंप्लेन नहीं करता है, लेकिन हम आदमी क्या करता है, हमेशा रोता रहता है, तो ये मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये सिचुएशन, मेरा अच्छा समय नहीं चल रहा है, इसको लेकर रोता रहता है, लेकिन जानवर कभी भी ऐसा नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, humans cry for their sins but animals don't cry. Human क्या करता है, अपने पापों के लिए रोता है, जो पाप करता है उसके लिए रोता है, बट यहाँ पर डोंट क्राई एनिमल्स, एनिमल रोते नहीं है, ठीक। नेक्स्ट है human have madness of getting things but animal don't. और आदमी में क्या होता है, कोई भी ह्यूमन जो होता है, कोई भी आदमी होता है, क्या किसी भी चीज़ को पाने को लेकर उसमें एक पागलपन होता है, ठीक है। मैडनेस ऑफ गेटिंग थिंग्स, चीज़ों को लेकर पागलपन होता है कि मुझे हाँ ये मुझे लेना है तो लेना है, ये करना है। बट एनिमल्स में ऐसा नहीं रहता, उनमें वो पागलपन नहीं होता है किसी चीज़ को लेकर, किसी खास चीज़ को, किसी तुच्छ चीज़ को लेकर दोस्तों उसमें कोई भी पागलपन नहीं होता है, समझ गए। तो यहाँ पर दोस्तों इस प्रकार से तीन चीज़ हम आप लोगों को बता दिए। मेंशन थ्री थिंग्स करने बोला था तो बता दिया आप लोग थ्री थिंग्स क्या क्या है। पहला हो गया आप लोगों का आदमी जो है कंप्लेन करता है अपने सिचुएशन का, बट जानवर नहीं करते हैं। आदमी रोता रहता है अपने पापों को लेकर, कुछ पाप किया तो उसको लेकर रोता रहता है, जबकि जानवर ऐसा नहीं रहते हैं, रोते हैं। वैसे आप लोग जानवर को रोते हुए देखे हैं क्या? नहीं ना। Humans have madness of creating things, और आदमी में क्या रहता है, पागलपन रहता है किसी भी चीज़ को पाने को लेकर, बट जानवर में दोस्तों ऐसा पागलपन नहीं रहता है। और इस वाला सवाल देख लीजिए, why was Sulekha nickname Bholi. Sulekha nickname Bholi क्यों पड़ा? क्योंकि भोली बहुत ही सिंपल थी, मतलब सुलेखा बिल-, बिल्कुल भोली थी कह सकते हैं, बहुत सिंपल लड़की थी, ठीक है। उसे हेड में एक चोट लगा था जिस कारण वो बाकी बच्चों से कम, अ, दिमाग वाली थी। और कब लगा था? दस महीने की, जब दस महीने जब उसकी उम्र था तो सर में एक चोट लग गया था, जिसकी वजह से इट डैमेज्ड हर हेड, और उसके हेड को डैमेज किया था, जिस कारण वो कम बोल पाती थी, बोलने में हकलाती थी, साथ में वो चीज़ों को लेट से समझती थी, ठीक है। और दोस्तों उन लोग, अ, होली का मतलब सुलेखा का, अ, को एक पॉक्स भी हो चुका था, ठीक है, जिसके उनके शरीर पर बहुत सारा दाग ही हो गया था। तो ये था दोस्तों उसका नि-, कुछ, अ, का है सुलेखा नाम पढ़ने का, क्योंकि वो सिंपल गर्ल थी। और आप लोगों को character sketchof griffin तो बता ही दिया आप लोग को, सब कुछ समझ ही गए होंगे, आ, क्या है क्या नहीं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्रिफिन का, ऑसबल का और भोली का जरूर कैरेक्टर स्केच कर लीजिएगा, तीनों में से कोई एक आने की बहुत ज़्यादा संभावना है, ठीक है। और सभी को शेयर कर दीजिए दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो में आप लोग का और वीडियो आएगा, आप देखिए और पढ़िए, ठीक है। अंतिम एग्जाम है, मेहनत कर लीजिए, जितना कुछ बचा हुआ थोड़ा बहुत देख लीजिए, रिविजन कीजिए, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। चलिए, love you all, thank you all of you. अभी लेते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।